जय श्री कृष्ण दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम हरिवंश पुराण के चौथे दिन की कथा प्रारंभ कर रहे हैं। कथा प्रारंभ करने से पहले आप सभी से एक अनुरोध है कि जो भी माताएं, बहनें या स्त्री पुरुष कथा को सुनते हैं, प्लीज़ जब भी कथा को सुने तो ध्यान लगाकर सुने, तभी उसका फल मिलता है। और हरिवंश पुराण का तो महत्व ही बहुत होता है। इसको सुनने मात्र से ही घर में अगर पितृदोष है तो वो भी समाप्त हो जाता है और संतान की प्राप्ति अवश्य होती है। तो इसीलिए जब आप कथा को सुने तो इसे बीच में ना छोड़ें और पूरी अवश्य सुनें। बोलो हरिवंश पुराण की जय। एक समय नेमसारक तीर्थ में सोनक अट्ठासी हजार ऋषियों ने श्री सूत जी महाराज से पूछा, हे भगवान, आगे की कथा का वर्णन कीजिए। तब सूत जी महाराज कहने लगे, सृष्टि का वर्णन करते हुए जन्मेजय जी की प्रार्थना पर वैशंपायन जी ने आगे कहा, दक्ष प्रजापति ने प्रथम सृष्टि देवता, गंधर्व, असुर, राक्षस, यक्ष, भूत, पिशाच, पक्षी, पशु और सर्पों की मनसा सृष्टि की। मनसा सृष्टि यानी पहले मन के द्वारा सृष्टि की उत्पत्ति की। अगर मन में संकल्प करते थे तो सृष्टि की उत्पत्ति हो जाती थी। लेकिन जब उन्होंने देखा कि मानव जीवों की वृद्धि ना हो होते हुए नहीं देखा, तो उन्होंने सोचा कि मैथुन सृष्टि को ही ठीक समझा। अतः उन्होंने प्रजापति की तपस्विनी पुत्री शक्षिणी से विवाह किया। उससे दक्ष ने पहली बार में पाँच हजार पुत्रों की उत्पत्ति की, जिसके की वंश वृद्धि हो सके। परंतु नारद जी ने उन सभी पुत्रों को ऐसा ज्ञान दिया कि सभी सृष्टि की रचना की बजाय सभी सन्यासी हो गए। दूसरी बारी में दक्ष ने दस हजार पुत्रों को उत्पन्न किया और जैसे ही वो लोग भी वन में भगवान विष्णु की तपस्या पूजा करने गए ताकि वो सृष्टि की रचना कर सके, तो नारद जी ने उन्हें भी ऐसा ज्ञान दिया कि वो भी सन्यासी हो गए। तब दक्ष को बहुत ही क्रोध आया और उन्होंने नारद जी को श्राप दे दिया कि नारद जी, अग आज के बाद अगर आप कहीं भी दो घड़ी रुकेंगे तो आपके जो सिर है उसके हजार टुकड़े हो जाएंगे। तब से नारद जी किसी भी जगह पर दो घड़ी से अधिक नहीं ठहरते। जन्मे जी ने पूछा, हे प्रभु, नारद जी का जन्म किस प्रकार हुआ? तब वैशंपायन जी ने कहा कि नारद जी ब्रह्मा जी के मानस पुत्र हैं जो मन के द्वारा उत्पन्न हुए हैं। देवऋषि नारद जी का इतिहास बहुत ही विचित्र है।
नारद जी मानस पुत्र अवश्य थे, परंतु ये उनका दूसरा जन्म था। तब जन्मे जी को बड़ा आश्चर्य हुआ और उन्होंने पूछा कि महाराज, आपको कैसे पता इनका दूसरा जन्म था ये? आपको नारद जी का पहला जन्म कैसे याद है? वो पहले जन्म में क्या थे? कृपा करके इसका वर्णन कीजिए। तब वैशंपायन जी ने कहा कि नारद ब्रह्मकल्प में एक दासी पुत्र थे, जो उनकी माँ एक ब्राह्मण के घर में झाड़ू पोछा सब लगाती थी और ब्रह्म जो नारद जी थे बचपन से ही जब दो वर्ष के थे तभी से अपनी माँ के साथ चले जाते थे और धीरे धीरे जब वो पाँच वर्ष के हुए तो वो भी ब्राह्मण के घर में अपनी माँ के साथ जाने लगे और छोटे मोटे कार्य जैसे फूल लाना, जल भर देना, ये कार्य करने लगे। एक समय चतुर्मास का समय था और बहुत से ऋषि मुनि उन ब्राह्मण के घर में पधारे और उन ऋषियों ने चतुर्मास वहीं व्यतीत किया। तो ब्राह्मण ने नारद जी को भी उन्हीं की सेवा में लगा दिया। नारद जी उन संतों की सेवा में लगे, उनके लिए जल लाना, पुष्प लाना, उन्हीं की सेवा करने लगे। और जो संत भोजन करते तो उनकी पत्तल में जो जूठा बच जाता वो नारद जी खा लेते। नारद जी उस भोजन को बहुत ही प्रेम से स्वीकार कर लेते थे। कहते हैं ना, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। इस प्रकार नारद जी की बुद्धि पवित्र हो गई और उनका मन भगवान विष्णु की तरफ लग गया और वो भी संन्यासी बनना चाह रहे थे। जब संत वहां से जाने लगे तब नारद जी रोने लगे कि मुझे भी अपने साथ ले चलो। तब संतों ने कहा कि हे पुत्र, अभी तुम्हारी माँ जिंदा है, जब तक माता पिता जिंदा होते हैं तब तक तुम संन्यासी नहीं बन सकते। सबसे बड़ी सेवा माता पिता की होती है। माता पिता कैसे भी हो उनको कभी भी दुख नहीं देना चाहिए, उनका साथ नहीं छोड़ना चाहिए। सहे दोस्तों, कभी भी पत्नी या बच्चों के मोह में आकर अपने माता पिता को नहीं छोड़ देना चाहिए, कभी उन्हें दुख नहीं देना चाहिए, क्योंकि जो माता पिता की सेवा करते हैं वही सच्ची सेवा है, वही परमात्मा है। सबसे बड़े भगवान माता पिता ही होते हैं। जो माता पिता की सेवा नहीं करता वो नरक भोगता है। इसीलिए माता पिता की सेवा अवश्य करनी चाहिए, चाहे माता पिता कैसे भी हो। नारद जी संतों की आज्ञा से माँ की सेवा करने लगे, लेकिन एक दिन उनकी माँ को सर्प ने डस लिया और माँ की मृत्यु हो गई और नारद जी वन में चले गए और वहाँ जाकर तपस्या करने लगे। जैसे संतों ने बताया था कि विष्णु भगवान चार भुजाधारी हैं, कमल नेत्र हैं, हाथ में शंख गदा चक्र है, उसी का ध्यान करके तपस्या में लीन हो गए। संतों ने जो उन्हें द्वाक्षर का ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र का जो सीख दिया था, उसी का जाप करने लगे। एक दिन नारद जी के हृदय में उसी छवि ने रूप लिया और थोड़ी देर बाद वो छवि अदृश्य हो गई तो नारद जी जोर जोर से रोने लगे। तब आकाशवाणी हुई और कहा, हे दासी पुत्र, ये तेरा शरीर पंचभूतों से बना है, जब इसको तू त्याग देगा तब तेरा मिलन परमात्मा से होगा। जब दासी पुत्र के रूप में उनका समय आया, जब उन्होंने प्राण त्यागे, तब उनकी आत्मा परमात्मा के पास गई और वहाँ भगवान की में सेवा करी। और तब जब सृष्टि का प्रलय हुई, तब ब्रह्मा जी ने मानस पुत्र के रूप में इनको उत्पन्न किया। बोलो हरिवंश पुराण की जय। दोस्तों, आज की कथा यहीं समाप्त होती है।